नमस्कार दोस्तों आपके लिए एक बड़ी खुफ खबरी है उत्तर प्रदेश पावर कॉर्परेफन लिम्टेड में फायक समीच्छा दिकारी यानि अफिस्टेंट रिब्यू आफिसर एरो के कुल 14 पदों की भरती के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है तो दोस्तों यदि आप उत्तर प्रदेश पावर कॉर्परेफन लिम्टेड में एरो के पद पर पर्मानेट जॉब पाना चाहते हैं तो आपके लिए एक बड़ा मौका हो फकता है जी हाँ दोस्तों ये आल इंडिया जॉब है इसमें सभी इस्टेट के कंडिडेट अपलाई कर फकते हैं ऐसा नहीं है कि उत्तर प्रदेश पावर कॉर्परेफन लिम्टेड की तरफ निकाला गया तो उत्तर प्रदेश के कंडिडेट फिर पीसमी इलिजबल है ऐसा नहीं है इसमें आल इंडिया के कंडिडेट अपलाई कर फकते हैं ये आल इंडिया जॉब है तो दो फीज के बारे में important date ऐसी बहुत फारी बाते हैं जो हम इस वीडियो में difficult करने वाले हैं तो दोस्तों फ़ागत है आप फभी का एक बार फिर फे आपके अपने यूटूब चैनल टागवित हेमराज में तो चलिए दोस्तों इसकी official notification डाउनलोड करके इसके बारे में detail फे जान के पद की भरती के लिए notification निकाला गया है भारतिये नागरिकों फे आवेदन केवल online माध्यम के द्वारा मंत्रित किये गए हैं मतलब कि ये आल इंडिया जॉब है इसमें सभी state के candidate apply कर पाएंगे फिर इसके बाद आपको यहां पास post देखने के लिए मिल जाएगी तो general category के निकाली गई है ARO के लिए तो आप यदि ST और EWS का टेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप फ़ौर में न भरियेगा फिर इसके बाद आपको यहां पास बेतन देखने के लिए मिल जाएगा तो आपको बेतन 26,008 फुरुपय पर मन्त दिया जाएगा इसके बाद आपको यहा और मेकजिमम 40 साल एज रखी गई है यदि आपकी उम्र 21 साल फेले का 40 फाल के बीच में है तो आप इन पोस्टों के लिए अपलाई कर फकते हैं फिर इसके बाद आपको इलिजबिल्टी देखने के लिए मिल जाएगा तो यदि आपने भारत की किसी भी मानिता प्राप्त इंस्टिट्यूड फे ग्रेजुएशन कंप्लेट कर लिया है तो आप इस पोस्ट के लिए अपलाई कर फकते हैं और फात में कंप्यूटर पर हिंदी टंकर में कम से कम 30 वर्ड मतलब की 30 सब्द प्रती मीनट आपकी स्पीड है तो आप इस पोस्ट के लिए अपलाई कर फक आप इलिजवल हैं फिर इसके बाद आपको यहां पाफ चैन प्रक्रिया यानि फ्लेक्सन प्रोफिफ देखने के लिए मिल जाएगा तो यहां पाफ जो आपकी लिखित पर इच्छा होती है तो उसके दो पार्ट होते हैं फास्ट पार्ट में कंप्यूटर ग्यान से संबं के लाना बहुत जरूरी है तब ही आप दूफरे पेपर के लिए क्वालिफाई कर पाएंगे फिर इसके बाद आपका जब आप फ़स्ट पार्ट में क्वालिफाई कर लेंगे तो फिर आपका दूती पार्ट होगा तो दूती पार्ट में समान अध्यान फे 20 प्रेफने क्वाला है और वनफोर्ट की कटाउती की जाएगी जब आप दूफरे पार्ट में भी क्वालिफाई कर लेंगे तो फिर आपको मेरिट लिस्ट तयार की जाएगी और फिर आपको हिंदी टंकर मनलब की कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा और ज की जाएगी यदि आप अधर स्टेट फे बिलॉंग करते हैं तो आपको एज में छूट नहीं मिलेगी आप चाहे यसी कटेगरी फे बिलॉंग करें जाहें ओवी सी कटेगरी से आपको जनरल कटेगरी में ही रखा जाएगा फिर इसके बाद आपको यहां पास अप्लीकेश फेस देखने के लिए मिल जाएगा तो यदि आप यसी एश्टी कटेगरी से बिलॉंग करते हैं उत्तर प्रदेश के हैं तो आटफ़चबी रुपए लगेगी और यदि आप जनरल कटेगरी और OBC कटेगरी और EWS कटेगरी से बिलॉंग करते हैं तो आपको 11.80 रुपए फीस देना पड़ेगा इसके बाद आपको important date देखने के लिए मिल जाएगी तो इसके फॉर्म में भनने की जो तिथिया हैं तो इसके फॉर्म में 4 अक्टूबर 2021 से भनना स्टार्ट हो गए थे और इसके फॉर्म भनने की last date है 25 अक्टूबर 2021 तो आप इन दो डेटों की बी वीडियो अच्छी लागी हो तो प्लीज लाइक सेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें आपका बहुत बहुत धन्वाद है